धन्यबाद स्रीमन मैं अपने आपको किसानों तक ही सहीमित रखना चाहता था लेकिन अभी अधनी केस अवराव जी ने जब हेल्थ की बात की मैं जहां तक मैंने समझा है मैं ये बताना चाहता हूँ इस सदन को कि बहुत तालियां बजाएं गएं कि हेल्थ का बजट एक सो सत्रे परसेंट बढ़ा दिया गए उसमें मिनिस्ट्री और गुसेड़ी ड्रिंकिंग बाटर, सेनीटेशन पूरे सेखाबत साब की मिनिस्ट्री भी बेज़ी है फैक्ट ये है कि एक दोलाक उन्तीस हजार करोड के बजट में केबल तेट्र हजार करोड मिनिस्ट्री ओफ हेल्थ एंड फेमली बेल फेर और लगबक 2700 करोड रुपया केबल ICMR के लिए हेल्थ रिसर्च के लिए बैक्सीन की इतनी बात कर रहें सब कुछ मैंने पूछा था अधिकारियों से ये बताईए कि जब ICMR का हिस्सा है उसकी मदद से भारत बायो टेक ने ये जो बैक्सीन बनाई है उसमें हमें कित्ता हमारे ICMR को बड़ा मारकेट है इससे बड़ा कोई मारकेट नहीं आद दुनिया में कितना पैसा मिला है कोई पैसा नहीं मिला है हमारे साइंटिस्ट काम करें लाब उठाए भारत बायो टेक ये सिदी है केवल जी डी पी का पॉइंट फाइब परसेंट मैं कहना चाहता हूँ तथ देखा का गलत हूँ तो मैं मा भी मागनूँ केवल जी डी पी का पॉइंट फाइब परसेंट हेल्थ और फेमली बेल फेयर पर बजट खर्च करेंगा आएगा जब ग्यारे परसेंट ग्रोथ रेट होगी आपकी तब एकिस बाइस बाइस फिर ये बात इसलिए मैंने कही कि केसव राव सावने हो सारे देश को ये बता जा रहा है कि हेल्थ पैसा किया गया है ऐसा कुछ न मैंने एसी लिए दॉट्ट प्रफशर साब आप इसर लिए याशर निकलने के वज़ें प्रेस वालों ने पूछा तो मैंने काक हमारे गां पहुते हैं कि यह हवा में गांटे वान रहा है तो यह हवा में गांटे पहंतर आएं कि और है बासता है डरातल पर कुछ नहींता ह अब मैं आ रहा हूं अपने मुख्य बात नहीं करूंगा आप जानते मैं कभी लंबी बात नहीं करता हूं लेकिन आज इस्तिति यह है कि देश के किसान इसलिए बात कर रहा हूं कि पंजब, हर्याना और पस्ट्विं उत्तर प्देश तो दिल्ली के पास है यह यहां आ सकते ह और इसलिए आए बरना नासिक से लेके लाखों की तादाद में लोग मुंबई गए बवार साथ ने अड्रेस किया उनको और दच्छ भारत में कई जगह लाखों की संख्या में लोगों ने रहलियां की इन कानूनों के खिलाब पर दर्सन किया अब हमारे किसान बैठे हुएं कई महीनों से तमाम किसान किसानों की जान जा चुकी है सर्दी की वज़े से भूग की वज़े से अनक तमाम कारणों से लेकिन सरकार ऐसी निर्दई हो गई है ऐसी बेरहम हो गई है कि उसके ऊपर कोई इसरी नहीं हो रहा है कोई इसर नहीं हो रहा है आप ये बताएए कि अगर आप उनको डेड़ साल तक होल्ड करने के लिए रोकने के लिए राजी हो जाते हैं तो इसमें क्या दिक्कत है कि उन तीनों बिलों को बिगड़ो करके इस सेशन में रिपील की दिये उस एक्ट को और नए बिल ले आईए उनको स्टेंडिंग कमेटी को भेज़ दीजिए और उसके बाद नए विल पास कर दी अगर पहले भी आपने बिपक्षी मांग मान ली होती कि स्टेंडिंग कमेटी को भेज़ दी जाए तो ये संकत नहीं आता अब मैं देख रहा हूँ कि हमारे गाजी पूर बार्डर पर और टीकरी हो चाए सिंगू बार्डर हो सब पस सड़क खूद कर कॉंक्रीट की दीवाले बना दी गई उससे पहले काटे लगाए गए मन्दद जो हमारी पार्लामेंट की सुरक्षा नहीं है उससे जादा जबर्दत सुरक्षा की गई पाकिस्तान बार्डर पर भी ऐसा नहीं है मैंने तो बार्डर भी देखी वहां भी इस तरह कर नहीं है तो यह क्या हमला करने आ तंदी पर और बार बार हमारे राष्टपत के अभघभासन में भी इस भात की चर्चा करवा दी आपने राश्पत को आप जानते हैं कि राश्पत तो वो ही कहेंगे जो आप लिखेंगे उससे ने एक लाइन इधर कह सकते ने एक लाइन उदर कह सकते वो अगर अपने मन की बात कहना चाहें तब भी नहीं कह सकते अब किसान अपनी मन की बात कहना चाहता इसलिए आया क्योंकि वो अगर टेली विजन और रेडियो पे उसकी बात आ नहीं सकती इसलिए बैठा इसलिए है कि वो अपनी मन की बात आपको सुनाने आया है आप तो अपनी बात सुना देते हैं सब को, कोई देखकर नहीं तो जब और प्रस्ण उठता ये है कि आया क्यों है मेरा ये सवाल है कि आप कहते हैं किसानों के लिए कानून लाए किसानों के लिए कानून लाए किसान के लिए कानून ठीक नहीं जब उनके लिए ठीक नहीं जिनके लिए लाए हो ता आप क्यों जबरदस्ती उनके उब लाद रहे हो कानून वो कह रहे हैं कि हमारे लिए नुक्सान दाए कि आप कह रहे हैं माप के लिए लाए अब देखिए जो MSP की बात चलती है ये ordinances आ गए ते पहले ही जून में और बाद में बिधेक आए जब सत्र चला तब मैं आपको दाहन देना चाहता हूँ कि इस्तिती कितनी खराब हो गए लास्ट येर जब ये अध्यादेश नहीं आया था उससे पहले हमारे हम मक्का का भाव था 22 रुपया कुंटल 22 सो रुपया कुंटल और इस बार जब ये अध्यादेश आपने लाओ कर दिया उसके बाद मेरा तमाम जमीन खाली पड़ी रहती थी धान उसके बाद आलू गया हूँ ये सब करते रहते थी तो लड़के करते थे नोंने कहा सब मक्का 22 सो रुपया कुंटल बिक रही है अब की मक्का कर दीजिए मक्का की तो 11 सो रुपया कुंटल 11 सो रुपया कुंटल और आपकी MSP है सर MSP है हाइब्रिड की 26 सो साथ रुपया और समान मक्का की 1860 रुपया तब हमारी मक्का मेरी कोसिच करने के बाद भी प्रसासन ने कहा कि हम नहीं खरीद पाएं दलालों की तो खरीद लेंगे लेकिन आम लोगों को ग्यार आपके बहार में तो इससे भी ज़्यादा खराब भाप पता कर दिया कि मक्का क्या असाब बिकी वह मंडी ने लिए तो MSP के मिलने का कोई सवाल नहीं है इसलिए नहीं कि आपने कहीं इस कानून में यह नहीं लिखा कि मंडीयों के अलावा जो प्राइबेट मंडियां बनेंगी और प्राइबेट बनेंगी बनेंगी क्या हमें लगता है इन लोगों को कई साल पहले पता था बड़े लोगों को यह ऐसे कानून आएंगे आपके मद्रदेश में कई जगे एक बड़े ब्यपसाई ब्यापारी ने जिसका नाम रोज लोज देते मैं नहीं लेना चाहता हूँ लेकिन कई करोड टन चाबल और गेहूं भरने के लिए रखने के लिए गोदाओं में बना ली चार साल सा बना ही थी दिखवज़ सिंग जी माननी दिखवज़ सिंग जी अच्छी तरह जानते हैं अब जब उनके बगल में जो मंडियां होनी हमारी राज़ की मंडियां बेच चल जाएंगी क्या उन्हें कैसे मालूम था भई कि ये कानून आने बाले जो चार साल सा बना रहे था आप देख आई ये जाके अगर मैं गलत कह रहा हूँ बनाई मन्नी की नहीं बनाई और किनकी हैं वो मन्नीयां जिनके हवाई अड़्े हैं कुछ दिनों बाद जिनकी रेलें भी हो जाएंगी जिनके अब लखनव हम गए तो बहुत चौदी चरंसिंग हवाई अड़्ा है लेकिन नाम लिखा हुआ है अडानी लिखा है हर जगे हर लखनव कि हर सलक पर उसके बोर्डर लगा दिये गए होडिंग आप बाहर जाएए अगर दस मिनट गारी खड़े करेंगे तो इतना रुपया और दस मिनट से जादा हो गया तो इतना रुपया आपको अगर कोई छोड़ने आया आप बी आई पी हैं उनके साथ आपके साथ गारी चली आएं थोड़ा साथ हवाई जाल लेट है और आप से नमस्ते करने के लिए खड़े बात करने के लिए रह गए तब तक पता दिला गारी के पैसा पड़े गया बहुत बुरा हाल है तो बही इस्तिती इसमें है कि किसान क्यों परिसान है किसान जानता है बहुत अच्छी तरीके से सबसे बहतर मंडियां काम करती है पंजाब और हल्याना की और वो जानता है कि जब ये मंडियां बेकार हो जाएंगी तो मनमाने तरीके से यह जो बड़े उद्योगपती हैं जिनकी मन्डियां बनेंगी निजी बेक किसानों को कहेंगी का इस भाव पर लेंगे देना हो तो ना देना हो तो रखो अपने गरीब होता है आदमी किसान किसान को जब फसल होती है तब वो उस पैसे इसे अपने बच्चों के लिए कपड़े लेता है लड़के लड़कियों की साधी हो तो उसका इंतिजाम करता है पढ़ाई के लिए पैसा की बिवस्ता करता है तो मजबूरी उसे पर सस्तिम बेचना पड़ता है और यह भय है और भय बास्तविक है दूसरे यह कि जो एक इसमें दूसरा बिल है कॉन्टेक्ट फार्मिंग का कॉन्टेक्ट फार्मिंग में इतनी बड़ी दोका धरी हम लोग पहले ही संदे था अब आप देखिए 36 गड़ के लोग हैं यह यह हमारे पास सामने रख़े हुआ पेपर कटिंग 36 गड़ के साथ जिलों के किसानों के साथ पॉन्टेक्ट फार्मिंग में दोका धरी एस पी से सिका है तो हजारों करोड रुपए के हो गया है दोका धरी पैसे ही नहीं दिया ले लिया पैसा नहीं दिया और कुछ जगह कहा कि हम यह बीज दे रहे हैं आपको पैदा कीजिए 26 रुपया लेंग खरी देंगे और पैदावार इतनी ज़्याद होगी पैदावार आदी भी नहीं होई और आप कह रहे हैं कि 800 रुपया खरीदें और नहीं नहीं खरीदें आप क्या किसे कर लेंगे आपने कहीं इस बिल में ये विवस्तह नहीं की कि चाहे लाजकी मंडी में खरीदा जाए चाहे कोई इंडिविजुवल खरीदे चाहे कोई और प्राइवेट मंडी वाला खरीदे इस MSP से कम लागत पर कम कीमत पर कोई नहीं खरीदेगा यह गारंटी अगर एक लाइन लिख दे जाते तब भी लोगों को भरोसा रहता कि इसमें हमारी MSP बची रहेगी अब केवल का ऐसे ही कहते रहोगे कि MSP नहीं जाएगी कहां आपने गारंटी की भाई जो बड़े-बड़े खरीदेंगे लोग और कॉंटेक्ट फारेंगों का एक मालूम क्या ओर्डर है एक डर यह है कि वो छोटे-छोटे जैसे तीन एकर से कम कि किसान हंद्रस्तान में लगए पचासी परसेंट है कि वो कॉंटेक्ट लेंगे तो पता चला कि 500 एकल दे रहें पूरे दो-चार गाउं की जमीन ले ली कॉंटेक्ट अभी तो हम लोग देते हैं कि मालों बटाई पोई ले लेता तो एक फसल के लिए देते हैं दो फसल के लिए दो साल के उससे जादर नहीं देते हैं कि कहीं कभजा नकल ले यह लेंगे 25-25 साल के तो जो लोगों को भाई है कि हम बेघर हो जाएंगे बेजमीनी हो जाएंगे तो क्या गरत दर है उनके मन में यह सई है तो यह जो लोगों को के मन में भय है इसलिए उसको बदूर करने के लिए इन बिल को बापस लेने के लावा कोई रास्ता नहीं तीसरी बात यह है कि आपने जो एक बिवस्था और कर दी है आखिर कुछ एक्षन ऐसे होते हैं जिससे लोगों के मन में संदे जो पैदा होता है वो कनफर्म होता चला जाता है आपने विवस्था यह कर दी कि यह यह जिन से जो मेन है जैसे चावल है दान है गेंव है आलू है और कुछ तिलहन है दलहन है यह एसेंसियल कुमोडिटी के अंतरगत नहीं आएंगे तो यह खुली होडिंग की छूट किस के लिए दी गई भाई गुलाम नभी आजा तो कहीं भाद नहीं देंगे जमीन खरीद के कौन खरीदेगा कौन होडिंग करेगा यह बड़ी-बड़ी मंडिया मन नहीं है वो किस लिए बन नहीं है जो बड़े-बड़े गोदा में सौरी बड़े पेवाने पर गोदा में बनाई जा रही है वो किस लिए बनाई जा रही है इसी होडिंग के लिए किसको होडिंग कर ले और उसके बा या कोई और महमारी होगों सिस्थिती में आप उनको ले सकते हैं अन्यता उन्हें छू नहीं सकते चाहे जंता भूकी मरती रहे लेकिन गोदाओं में भरी रहेंगी जब अकाल पढ़ा था एक बार बंगाल में तो लाकों टन नीचे गोदाओं में भरा था और हजारों आदमी उपर मर गया था ये कहीं पढ़ा था मैंने मरे थे लोग तो इसलिए ये जो संदे लोगों के मन में है ये अनावसक नहीं है और आपने आरोप लगा दिया कि बिपक्ष ने किसानों को गुमराह कर दिया है हर चीज में राजनीत करने की आवसकता नहीं है जो सूरज के रोसनी की तरह साफ चीज हो उसको लिए भी ये कहो कि ये तो भई ऐसा नहीं ऐसा है तो कौन मान लेगा उसको आपने कहा कि किसानों ने गुमराह कर दिया और एक चीज नहीं हर चीज में आपने कल देखा होगा बादमा अधिकारियों को बैक फुट पर जाना पड़ा कि दिल्ली में साधरा पुलिस ने इस्टील की लाथिया मंगाई एस्टील की लाथिया जब वो कुछ चैनलों ने दिखा दी तो अधिकारियों ने सपस्टीकन दिया हमें नहीं मालूम था कुछ लोकल अधिकारियों ने बना ली थी बादमन को बिड्डो कर लिया गया किसानों के लिए इस्टील की लाठियां कभी दुस्मनों के लिए बॉर्डर पे इस्टील की नहीं जरूरत बड़ी लाठी की जरूरत लेके नहां इस्टील की लाठी मंगा ली तो क्या ये दुस्मन है जो देश को खिलाते हैं पंजाब का एक सांदार इतिहास है अतीथ है अतीथ है अगर पंजाब इतनी बड़े पिहमाने अब तो देश के दूसरे हिस्तों में भी बहुत बड़ीया ख्यती होने लगी लेकिन उस्थिती ऐसी थी जिसमें देश के बड़े हिस्टे को खिलाने पिलाने का काम पंजाब करता था देश की सीमाओं पर बड़े पहमाने पर उनके घरों से जाने बारे अर्में यह यह आप भी जानते हैं और हम सब जानते हैं कि जितने किसान परिवारों के लोग हैं बे नकेबल खेती पेदा करके लोगों के पेट भरने का काम करते हैं बलके हमारी पुलिस और सेना में जो लोग हैं बॉर्डर पर जो सीमाओं की रक्षा करते हैं देश में जाओ लॉइंड ओर्डर को बनाई रखने का काम करते हैं बे जवान भी इन्ही किसानों के परिवारों से आते हैं ये उन परिवारों से नहीं आते हैं जो जिनके लिए आप लोग काम कर रहे हैं आपको काम करना चाहिए इनके लिए आप कर रहे हैं उनके लिए जिनके आसपास का जिनके रिश्टद रिश्टेदार और खांदन कोई सेना में जाही नहीं सकता है नहीं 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 गारन के सामने गोली चला दी जाए तो गिर पढ़ें गा लेकि देश का धन सारा एक हट्टा कर लें ओनकी मदद तो रही भई यह क्या दिक्कत है कि सान कह रहे हैं कि वापस कर लिए इसमें प्रतिस्था का प्रसूणग आ अगर हम कहते अगर विपक्ष कहता पॉलिटिकल पार्टि कर लीजिए आप मत करो एक इसान किसी राजनातिक दलका नहीं है किसी राजनातिक दल से प्रेरित नहीं है बलकि जो लोग बैठे हुए उन्होंने कहा है कि कोई राजनेतिक दल का ब्यक्त हमारे मंच से भासन नहीं कर सकता है बैठ सकता है नीचे लेकिन मंच पर नहीं जा सकता है कहा है कि नहीं कहा है तो उसमें आपकी क्या प्रतिष्ठा गिरी जा रही है जब नभी साब बता रहे थे जो उन्होंने उदार तीन दिये वो सो फीस्दी सत्य और तथ्यात्मक हैं जब अंग्रेज किसानों की बात को मान सकता है और कानून को बापस ले सकता है तो क्या आप अंग्रेजियों से खराब है आपको क्या दिकत है समाई हो गया जी हो गया ओलेडी दो मिनिट तीर मिनिट अदिक हो गया मैं आदा मिनिट में खनम किये दे रहा हूँ सर एक तो मैं अपनी बात खतम करने से पहली एक कहना चाहता हूँ किस आपात इस पैंडेमिक में भी अकेले खेती ही ऐसी थी जिसने जीडीपी को रोके रखा कुछ है हमारी खेती की का योगदान बीस परसेंट है 14 परसेंट से बढ़के बीस परसेंट हो गया कि उनको और जीडीपी डाउन हो गई थी लेकिन खेती ने आपकी इज़्जत रखने की कोश्च काम किया लोग देश को बचाने का काम और दूसरे ये कि जो लोग मरे हैं मैं सरकार से ये मांग करता हूँ को उनके सानों के उनके परिवारों को कम से कम बीस बीस लाख रुपए का मापजा दिया जाए और उनके बच्चों को कहीं कहीं राज सरकारों से कहके या किन सरकार में उनको एक आत्ब बच्चे को जो मरे हैं उनको सरकारी नोकरी दी जाए और हमारे गुरू उद्य प्रताप सीन एक बार लिखाता ऐसी पर कि खेत में मेहनत तुमने की तुम्हीं को तंगी का डर हो तुम्हारे घर में दिया जले रोसनी और कहीं पर हो उठो ओए नील कंट तीसरे नेतर की याद दिलाता हूँ तुम्हें आवाज लगाता हूँ तो ये किसानों को इस सदन के माध्यम से मैं आवाज देना चाहता हूँ एक हो सारे देश के इन्हें तो अभी गवंड है कि हम बाहर समगा लें तो मत दो अन हम बाहर समगा लें हाँ ये ये कर सकते हैं ये कर सकते हैं लेकिन कितने दिनों तक कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि किसान जिस दिन विद्रोह पवतर आएगा तो बड़े-बड़े लोग सत्ता में नहीं रहते हैं ये किसी को घमन नहीं रहना चाहिए कि हमेशा सत्ता में बने रहें इसलिए लोगों की बात सुनिए लोगतंत्र है देश की बड़ी आबादी वो है बैठे लोग उनको मनाईए बे आपको मना रहें ये समझ ये एहसान कर रहें आपके आप उनसे कहिए आप जाईए हम ये विद्रो करेंगे बिल और नए बिल लाएंगे जिसमें उनसे भी पूछा जाएगा उनके संगठनों से पूछा जाएगा और उसके हिसाब से संसोधित लाए जाएंगे बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद